नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। किसी भी धर्म में हिंसा की इजाजत नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ लोग धर्म के नाम पर नफरत फैलाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं और ठीकरा फोड़ते हैं धर्म पर। और हद तो तब हो जाती है जब खुद को पत्रकार बताने वाले लोग भी इनके समर्थन में उतर आते हैं और इनके लिए इनके किए गए कुकर्मों को सही बताते हैं। उत्तराखंड के Haldwani से हिंसा की खबरें सामने आ चुकी है। वहां पर स्थिति क्या है उससे कोई किसी को मतलब नहीं है, लेकिन मतलब है तो सिर्फ अपनी घटिया सोच को लोगों तक पहुंचाने से। खुद को वरिष्ठ पत्रकार कहने वाली Arfa Khanum Sherwani भी इस वक्त यही कर रही है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको हमारे स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। कोर्ट के आदेश पर उत्तराखंड के Haldwani में अतिक्रमण हटाने का काम शुरू हुआ था। इसके बाद इस्लामी कट्टरपंथियों ने पुलिस बल और निगम कर्मियों पर हमला कर दिया था। इस हमले में 300 से अधिक अधिकारी घायल हुए। कट्टरपंथियों ने न सिर्फ पुलिस पर पथराव किया बल्कि उन पर पेट्रोल बम भी फेंके और वाहनों में आग लगा दी। इस घटना के बाद पुलिस आरोपियों की पहचान कर उनकी गिरफ्तारी में जुटी है। इसी बीच वामपंथी, इस्लामी और लिबरल्स का रोना पीटना शुरू हो गया है। वामपंथी सिद्धांत वरदारन द्वारा चलाए जा रहे प्रोपेगेंडा वेबसाइट द वायर पर इस हिंसा को लेकर प्रोपेगेंडा फैलाने का काम शुरू हो गया है। इस्लामी के हमेशा पाक साफ बताने में जुटे रहने वाली आरफा खानम ने Haldwani हिंसा पर एक पैनल डिस्कशन का आयोजन किया। इस पैनल डिस्कशन में सरकारी जमीन पर अतिक्रमण करने वाले और फिर उसे छुड़ाने गई पुलिस पर हमला करने वाले कट्टरपंथी मुस्लिमों को निर्दोष बताने के लिए तमाम तर्क पेश किए गए।
इस पैनल डिस्कशन में Arfa Khanum Sherwani के अलावा पत्रकार त्रिलोचन भट्ट, पत्रकार उमाकांत लखेरा और वायर के ही एक और संपादक याकूत अली शामिल थे। आरफा अपनी तरह की एक अन्य प्रोपेगेंडा वेबसाइट स्क्रॉल की खबर का हवाला देते हुए कहती हैं कि कोर्ट के ऑर्डर के बिना पुलिस प्रशासन मस्जिद और मदरसे को तोड़ने के लिए पहुंचा था। वो कहती हैं कि इसी सांप्रदायिक आधार पर स्टेट अपनी राजनीति करना चाहता है।
सांप्रदायिक उन्माद फैलाने की नापाक कोशिश की जा रही है। वायर के ही कर्मचारी याकूत अली Haldwani के स्थानीय लोगों का हवाला देते हुए कहते हैं कि लोगों का कहना था कि पुलिस प्रशासन चाहते तो वो स्थानीय मुस्लिमों से बात करके मामले को सुलझा सकते थे, लेकिन सीधा बुलडोजर लेकर आ जाना और कार्रवाई की शुरुआत बेहद खराब तरीके से की गई।
वहां महिलाओं के ऊपर लाठीचार्ज की गई। इन सारे संवाद को वीडियो के शुरुआत 10 मिनट में सुना जा सकता है। हालांकि याकूत अली और आरफा ने ये नहीं बताया कि पुलिस ने भीड़ पर लाठीचार्ज कब किया। वो एक तरफा नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल पुलिस प्रशासन जब एक अवैध मस्जिद और मदरसे को गिराने के लिए पहुंची तो वहां महिलाओं और नाबालिग लड़के सामने आकर पुलिस का विरोध करने लगे। इस दौरान पुलिस पर पथराव भी किया गया। इस वजह से भीड़ को तितर-बितर करने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। वहीं पत्थरबाजों के पक्ष में बैटिंग करते हुए पैनलिस्ट त्रिलोचन भट्ट कहते हैं कि रासुका के तहत इन पर मुस्लिमों पर मुकदमा दर्ज करने की तैयारी की जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है, चलो माना कि उन्होंने पत्थरबाजी की, लेकिन एक धार्मिक स्थल को बचाने के लिए धार्मिक भावनाओं के तहत पथराव कर दिया होगा तो उन पर रासुका लगाओगे? वो आतंकवादी थोड़ी हैं, उन्हें सीधे टारगेट किया जा रहा है। इस पत्रकार लखेरा का कहना है कि उकसावे की कार्रवाई राज्य सरकार और प्रशासन की ओर से की गई है और उनके बिना ये हो नहीं सकती। उन्होंने स्थानीय पुलिस प्रशासन को सस्पेंड करने की मांग तक कर डाली। लखेरा कहते हैं कि नगर निगम के उन अधिकारियों को जिन्होंने अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई शुरू की, उन्हें तत्काल सस्पेंड कर देना चाहिए। उनका कहना है कि सरकार अल्पसंख्यकों को निशाना बनाने के लिए माहौल बना रही है। लखेरा ने अपने बयान में खुद ही साबित कर दिया कि जहां मुस्लिम अधिक संख्या में होते हैं वो कानून व्यवस्था की दृष्टि से संवेदनशील हो जाता है।
वो कहते हैं कि वहां कोई हाईवे बन रहा था, वो तो एक सकरी सी गली है, उसमें बुलडोजर लेकर जाना और लोगों को भड़काने और माहौल को खराब करने के लिए एक ऐसे एरिया को चुना जो पहले से ही संवेदनशील है, वहां माइनॉरिटीज के लोग रहते हैं।
मुस्लिमों को निर्दोष साबित करते हुए इसके बाद आरफा कहती है, सबसे बड़ी तो इसमें यही है कि जिसके पास आप अपील कर रहे हैं अगर वो ही एक पार्टी के हों तो उनके, उन्हीं के जरिए पूरा षड्यंत्र रचा जा रहा हो, तो आखिर एक आम नागरिक, एक निर्दोष मुस्लिम जाए तो कहाँ। आरफा ने धर्मांतरण विरोध कानून पर भी अपनी हताशा जाहिर की। बट आगे कहते हैं कि पहाड़ी क्षेत्रों में मुस्लिमों की आबादी बेहद कम है, इसलिए उनकी छोटी-छोटी मज़ारें सड़कों के किनारे मिल जाएंगी। वो कहते हैं कि वो मज़ारें भी हिंदू ही बना रहे हैं और क्यों बना रहे हैं उसकी वजह यह है कि पहाड़ों में स्वास्थ्य सुविधाएं होती नहीं है। वहाँ के लोग ऊपर की शक्ति में विश्वास करते हैं। कोई बीमारी हो तो कहते हैं कि तुम्हें सैयद लगाया है, सैयद लग गया तो छोटी-छोटी मज़ारें बना दी जाती हैं। इस पूरे पैनल डिस्कशन में एंकर से लेकर पैनल में शामिल होने वाले लोगों ने वहां के मुस्लिमों को मासूम बता दिया। इसके साथ इस हमले का सारा दोष प्रशासन और राज्य सरकार पर मढ़ दिया। चर्चा के दौरान लोगों का कहना है कि चुनाव को देखकर मुस्लिमों को उकसाया गया। वहीं दूसरी तरफ उत्तराखंड के Haldwani में हुए दंगों का मुख्य साजिशकर्ता अब्दुल मलिक गिरफ्तार कर लिया गया है। क्षेत्र में स्थिति नियंत्रण में है और पुलिस और सुरक्षा एजेंसियां अब दंगाइयों की धरपकड़ में लगी है। बनभूलपुरा में 5 दंगाइयों को गिरफ्तार किया गया है। इसमें एक समाजवादी पार्टी के नेता का भाई है, 2 निवर्तमान पार्षद है और एक खनन कारोबारी भी शामिल है। इस हिंसा के मुख्य साजिशकर्ता में एक अब्दुल मलिक का नाम सामने आया, जिसे दिल्ली से गिरफ्तार किया गया। अब्दुल मलिक हिंसा के बाद से फरार हो गया था। पिचहत्तर से अधिक लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। हिंसा में जिन महिलाओं को आगे किया गया था, उन्हें भी चिन्हित किया जा रहा है। 19 नामजद और 5000 अज्ञातों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। आरोपी जावेद सिद्दीकी का भाई अब्दुल मतीन सपा का उत्तराखंड प्रदेश प्रभारी है। लाइन नंबर 16 का पार्षद महबूब आलम और लाइन नंबर 14 इंदिरा नगर निवासी जिशान परवेज पार्षद है। वहीं खनन कारोबारी अरशद अयूब लाइन नंबर 12 में रहता है। असलम चौधरी डायरी संचालक और लाइन नंबर तीन में उसका घर है। ये सब वो हैं जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। पांचों को रिमांड पर लेकर उनसे पूछताछ की जा रही है।
अब्दुल मलिक ने ही मलिक बगीचा पर अवैध कब्जा करके निर्माण करवाया था, जहां स्थित अवैध मस्जिद मदरसे को ध्वस्त करने प्रशासन आया तो हिंसा भड़की। इस कार्रवाई का सबसे ज्यादा विरोध अब्दुल मलिक ही कर रहा था। फरार अब्दुल मलिक को पकड़ने के लिए पुलिस दबिश दे रही थी, जिसमें अब सफलता मिली है। उसके खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने, जमीन पर कब्जा करने, लोगों को भड़काने और साजिश रचने के साथ ही कई धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। उसने ही अवैध मदरसे और नमाज स्थल का निर्माण करवाया था।
नगर निगम ने आठ महीने पहले भी मलिक का बगीचा नाम स्थित पर अवैध निर्माण तोड़ा था, जहां छोटे-छोटे प्लाट बनाकर बेच दिए गए, मकान खड़ा कर दिया गया। दरअसल 28 दिसंबर 2023 को सिटी मजिस्ट्रेट ऋचा सिंह ने किसी ने अवैध कब्जे और निर्माण की शिकायत की थी। फिर नगर आयुक्त तक बात पहुंची। नगर आयुक्त गणेश भट्ट के नेतृत्व में 28 दिसंबर को ही अतिक्रमण हटाया गया था। नमाज स्थल और मदरसा हटाने की तैयारी शुरू कर दी गई। बात उच्च न्यायालय तक पहुंची। जब नगर निगम की टीम पहुंची तो हिंसा हो गई। अब्दुल मलिक की गिरफ्तारी के लिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी दो टीमें भेजी गई थी। इतना ही नहीं, Haldwani में हिंसा की घटना के बाद से बंद इंटरनेट सुविधा 11 फरवरी को बहाल कर दी गई। उत्तराखंड पुलिस ने अपने एक्स पेज पर पोस्ट करते हुए लिखा, यदि कोई भी व्यक्ति सांप्रदायिक सौहार्द और कानून व्यवस्था को प्रभावित करने संबंधित भड़काऊ पोस्ट, फोटो, वीडियो या कमेंट सोशल मीडिया में प्रसारित करेगा, उसके विरुद्ध कठोर वैधानिक कार्यवाही अमल में लाई जाएगी। प्रशासन ने प्रभावित इलाकों को छोड़कर शहर के शेष हिस्सों में कर्फ्यू हटा लिया है। डीएम वंदना ने बताया कि संपूर्ण बनभूलपुरा क्षेत्र, army cantt, workshop line, Tikonia, तीन पानी, ग्वालापार बाईपास का क्षेत्र छोड़कर पूरे शहर को कर्फ्यू मुक्त कर दिया गया है। कर्फ्यू ग्रस्त क्षेत्रों में प्रशासन की टीम दूध, राशन और दवा पहुंचाने की व्यवस्था कर रही है। जिस जमीन पर विवाद चल रहा है उस जमीन पर कई पेच है। जमीन किसी और को कृषि कार्य के लिए मिलती है, इसके किसी और को बेचा जाता है।
बाद में जमीन अब्दुल मलिक के पिता को गिफ्ट में मिली गई। इसके बाद ये जमीन मलिक के पास आ जाती है। बनभूलपुरा क्षेत्र के रहने वालों का दावा है कि कॉलोनिया सरकार ने मोहम्मद यासीन को साल 1937 में ये जमीन कृषि के लिए लीज पर दी थी। अब्दुल मलिक और सफिया मलिक इस संपत्ति की देखरेख कर रहे थे। सफिया मलिक के वकील ने नगर निगम के 30 जनवरी को ध्वस्तीकरण संबंधित नोटिस के खिलाफ 6 फरवरी को उच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी। अब देखना होगा कि इस मामले में अब क्या कार्रवाई देखने को मिलती है। इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।